हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल बेसिक नॉलेज में। दोस्तों पाँच तारीख को आप लोगों का साइंस का एग्जाम होने वाला है और आज का वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। जी हाँ, इसमें से जो भी सवाल मैं आप लोग बताने वाला हूँ आप लोग एग्जाम में पूछे जाने की प्रबल संभावना है और बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। एक एक को देख लीजिए, मैं एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। कुछ प्रूफ भी है ताकि प्रूफ भी आप लोग एग्जाम में बना सको। वीडियो को पूरा देखना और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करो ताकि मैं इस प्रकार की वीडियो और आप लोगों के लिए लेकर आऊँ जो आप लोग एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हो। चलिए देखते हैं कुछ सवाल, और हाँ वीडियो को ध्यान से देखिएगा, समझ जाइए ताकि एग्जाम में अगर सवाल आए तो बिल्कुल छोड़ कर नहीं आना चाहिए भैया, ठीक है, वरना फिर मार मिलेगा, मार। देखिए क्या यहाँ पर मार तो नहीं मिलेगा यार, अगर छोड़ दोगे तो फिर आपको ही दिक्कत होगा ना, इसलिए देखो यहाँ पर एक तरंग की आवृत्ति आवर्तकाल को परिभाषित कीजिए, काफी महत्वपूर्ण है। आवृत्ति पूछ सकता है, आवर्तकाल पूछ सकता है। और क्या बोला, तरंग की तरंगदैर्ध्य आवृत्ति और वेग के बीच संबंध स्थापित कीजिए, मतलब क्या रिलेशन होता है वो बताने बोला है। तो देखिए देखते हैं, सबसे पहले जो है आप लोग का आवृत्ति यानी कि जो फ्रीक्वेंसी होता है, व्हाट इज फ्रीक्वेंसी. तो किसी वस्तु में एक सेकंड में जितने कंपन होते हैं उन कंपनों की संख्या को आवृत्ति बोलते हैं, ठीक है। जैसे मान लो ये ग्राफ मैं बना रहा हूं, ये हुआ एक कंपन, ये हुआ दो कंपन, इस प्रकार से तीन कंपन, ठीक है। तो एक सेकंड में in a, in a time of one second जितने सारे कंपन यानी कि वाइब्रेशन होते हैं, ये एक दो तीन, मान लीजिए एक सेकंड में तीन वाइब्रेशन हुआ, तीन कंपन हुआ, तो इसका आवृत्ति क्या हो जाएगी, तीन हो जाएगी। समझ रहे हो मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूं कि किसी भी वस्तु में एक सेकंड में जितने कंपन होते हैं उन कंपनों की संख्या को आवृत्ति कहा जाता है। और इसका ऐसा मतलब क्या होता है, हर्ट्ज, जिसे हम लोग एच जेड से डिनोट करते हैं, ठीक है। और आवर्तकाल और आवृत्ति में देखो क्या अंतर है। आवर्तकाल में क्या होता है कि किसी तरंग द्वारा एक चक्कर पूरा करने में जो समय लगता है ना उसे आवर्तकाल बोलते हैं। मान लो ऐसा है, ठीक है, एक चक्कर मतलब ए एक चक्कर। अब यहां से लेकर के यहां तक आने में जितना समय लगा उसको हम लोग बोलते हैं क्या, आवर्तकाल। समझ रहे हो, यहां से यहां तक आने में चाहे तीस सेकंड लगा हो, चाहे zero point two five second लगा हो, चाहे दो मिनट, जो भी लगा हो सके समय, उसे हम लोग क्या बोलेंगे, आवर्तकाल। समझ गए। आवृत्ति मतलब एक सेकंड में जितना जितना सारा कंपन हो रहा है सभी कंपनों की संख्या को आवृत्ति बोलते हैं। और आवर्तकाल मतलब कि एक चक्कर पूरा करने में जितना समय लगता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं दोस्त, आवर्तकाल बोलते हैं। समझ गए। और इसका रिलेशन पूछा तो चलो ये रिलेशन देखते हैं। सबसे पहले एक छोटा सा प्यारा सा नन्हा सा यहाँ ग्राफ बनाइएगा, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर एक साइड में दोस्तों आप लोगों का क्या दिखाया गया है, एक साइड में आप लोगों को दूरी दिखाया गया है, ठीक है। दूरी क्या चीज है, यह है एक ग्राफ, एक कंपन हुआ, यहां से यहां तक दूरी चला, तो इसी दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं, तरंग दैर्ध्य बोलते हैं। उसको हम लोग लेमडा से डिनोट करते हैं, किससे, लेमडा से। और इसका देखिए इधर दूरी है और वेग क्या है, इधर ही वेग है, इधर वेग का डायरेक्शन मतलब इधर ही आगे बढ़ रहा है ना, ऐसे करके आगे बढ़ रहा है। तो हम लोग क्या देखो, माना किसी तरंग का तरंग दैर्ध्य लेमडा और जो भी वेग से गतिशील है, ये तरंग ऐसा करके जा रहा है, ऐसा करके, ऐसा करके जा रहा है, ठीक है, मैंने यहीं तक लिया है। तो इसका वेग कितना है, इसका वेग भी है, देख सकते हो।
और तरंग दैर्ध्य कितना है, लेमडा है। अब हम लोग जानते हैं किसी भी वस्तु का जब वेग निकालते हैं, तरंग का वेग निकाल रहे हैं, क्या निकाल रहे हैं, वेग। वेग मतलब बराबर क्या होता है, दूरी बटे क्या होता है, दूरी बटे समय। वेग बराबर दूरी बटे समय होता है, होता है ना, वेग बराबर दूरी बटे समय, तो या फिर ए, क्या विस्थापन बटे समय। तो यहाँ पर विस्थापन मतलब कितना दूर चला, तो आप लोग बोलोगे सर यहाँ से यहाँ तक चला, यहाँ से यहाँ तक का दूरी क्या बोले हम, तो सर यहाँ से यहाँ तक लेमडा दूरी लिए हैं, तो उसी को तो तरंग दैर्ध्य बोलते हैं। तो तरंग दैर्घ्य ले लिए दूरी और बटे समय, कितना समय लगता है, तो अभी बोले कि एक चक्कर को पूरा करने में जितना समय लगता है उसे ही तो कहते हैं आवर्तकाल। तो यहाँ तक आने में कितना समय लगा, आवर्तकाल बोलते हैं उसको, बटे आवर्तकाल। आवर्तकाल को टी से डिनोट करते हैं, तो बस हो गया लेमडा बटे टी, यानी कि वेग भी बराबर हो गया लेमडा बटे टी। हम इक्वेशन वन इसको मान लिए और हम जानते हैं, क्या जानते हैं कि आवृत्ति बराबर होता है एक बटे आवर्तकाल, ठीक है। आवृत्ति आवर्तकाल का उल्टा होता है, मतलब वन बाई टाइम पीरियड। आवृत्ति को हम लोग न्यू से डिनोट करते हैं, इसको न्यू बोलते हैं। भी सीधा हो गया भी, इसी को थोड़ा सा इस तरह टेढ़ा कर देना, वो न्यू हो जाएगा, समझ रहे हो। तो यही चीज़ है, आवृत्ति बराबर एक बटे आवर्तकाल, याद रखना। तो न्यू बराबर वन बाई टी हो गया। अब यहाँ पर देखो क्या हो गया, समीकरण एक से आप यहाँ देख सकते हो वन बाई टी है, यानी कि t equal to one by nu हम लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, लेमडा बटे टी हो जाएगा। यहाँ देखो टी है वन बाई टी है, तो भी बराबर क्या है, लेमडा बाई टी। अब हम लोग इसको लिख सकते हैं one by T into lambda, बस अलग अलग कर दिए, और वन बाई टी की जब हम क्या लिख सकते हैं, न्यू लिख सकते हैं ना, तो न्यू लिख दिए, तो न्यू इंटू लेमडा। इसलिए भी यानी कि वेग बराबर होता है न्यू इंटू लेमडा, इसको न्यू बोलते हैं, तो न्यू इंटू लेमडा हम लोग का जो है संबंध हो जाए किसमें, वेग में, आवृत्ति में और तरंग दैर्ध्य में। समझ गए, बस इतनी सी कहानी है। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, जल चक्र का आरेखित चित्र बनाते हुए व्याख्या करें। बहुत महत्वपूर्ण सवाल आप लोग एग्जाम की दृष्टि से लगभग छप चुका होगा। एक चक्र तो आएगा ही, कौन सा चक्र, अरे भाई साहब जल चक्र या फिर आप लोग का और एक, एक क्या चक्र है, नाइट्रोजन चक्र, इसमें से एक चक्र तो आने वाला ही है। अच्छे से चक्र सब कर लेना ताकि एग्जाम में नहीं चक्रा हो, समझ रहे हो। तो देखो क्या है जल चक्र, मतलब आखिर में जल कैसे फॉर्मेशन होता है और लास्ट में उसका अंत में क्या होता है। तो देखो महासागर या समुद्र से जल वाष्पीकरण द्वारा जलवाष्प में परिवर्तन होकर धीरे धीरे वायुमंडल में पहुंचता है। बिल्कुल ठीक है। क्या होता है, महासागर में समुद्र में जल होता है जो वाष्पित होती है ना, वाष्पित मतलब वो वाष्प होकर उड़ जाता है, इस तरह से उड़ जाता है, इस तरह से कहाँ चल जाता है, वायुमंडल में चल जाता है। जलवाष्प में परिवर्तन होकर धीरे धीरे वायुमंडल में पहुंचता है, जहां जलवाष्प संघनन की प्रक्रिया से गुजरते हुए बादल बनता है। जहां जलवाष्प क्या करता है, संघनन मतलब जम जाता है। जलवाष्प जब आप लोग देखेंगे ना, आकाश में बादल दिखता है, फिर जब बादल घूमता है, बादल से बादल टकराते हैं तो आवाज़ होता है एकदम भयंकर कड़कड़ाहट, समझ रहे हो। अभी तो बरसात का मौसम है, ज़्यादा फील कर पा रहे होगे, क्या पता ये वीडियो आप देख रहे हो तभी बारिश हो रहा होगा। <laughs> तो वही बादल घूमता है तो जलवाष्प क्या होता है, धीरे धीरे संघनन होके वो ठंडा होता है और मतलब वो बैठ जाता है, संघनन की प्रक्रिया से गुजरते हुए बादल बन जाता है। और फिर अवक्षेपण द्वारा क्या होता है, वर्षा, हिमपात, ओले, मतलब बरसात होती है, पानी गिरता है, हिमपात यानी कि ओला हिमपात मतलब जो स्नो बर्फ का टुकड़ा टाइप का गिरता है, एकदम फवारा टाइप का, या फिर ओला मतलब बड़े बड़े पत्थर बर्फ का गिरता है आदि के द्वारा वापस पृथ्वी पर पहुंचता है। क्या हुआ, सबसे पहले क्या हुआ, जो समुद्र में पूरा पानी था, ठीक है, एकदम अथाह पानी, इसमें क्या होगा, गर्मी के कारण इसमें बाष्प होकर पानी सब उड़ रहा है, ठीक है, उड़ के कहाँ चल जाए, धीरे धीरे वायुमंडल में जाके जा रहा है। फिर वायुमंडल से संघनन होकर ये बादलों का रूप रूप ले ले रहा है और वही बादल धीरे धीरे फिर से बरसात के रूप में नीचे गिर रहा है, ठीक है, पद बर्फ के रूप में नीचे गिर रहा है। तो ये चीज यहाँ पर हो रहा है। अब क्या बोल रहा है, और छोटे छोटे जल स्रोतों जैसे नदी, नील, नाले आदि से गति करता हुआ फिर सागर में मिल जाता है, समझ रहे हो। तो ये है जल चक्र और इसका एक फोटो सिंपल सा है, देख लो किस तरह पूरा जल चक्र पूर्ण होता है। और ये जल ये चक्र धरती की सतह और इसके वायुमंडल में पानी की निरंतर गति को दर्शाता है। मतलब क्या, निरंतर पानी बर पानी गिर रहा है धरती पे, फिर वो बाष्प होकर ऊपर जा रहा है, फिर गिर रहा है, बाष्प होकर ऊपर जा रहा है, ये चक्कर चलता रहता है। और कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप लोग फिगर बना देना, ठीक है, इस प्रकार से एक फिगर बनाना, उसमें दिखा दिखा देना, बादलों को दिखा देना, सामने समुद्र दिखा देना ऐसा, और यहाँ पर धरती दिखा देना, मतलब कुछ पेड़ और दिखा देना, यहाँ से दिखा देना कहाँ हिमालय से पानी यहाँ पर बहकर समुद्र में आ रहा है, ठीक है, इस प्रकार से दिखा देना। बस मतलब एक फिगर इसके टाइप का दिखा देना, ऊपर बादल का दिखा देना ऐसे करके, ठीक है, बादल का रूप दिखा देना, बस हो गया। ये बाष्पीकरण ऊपर जा रहा है, फिर संघनन होकर फिर वर्षा के रूप में बादल बरस रहा है, ठीक है। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग का, जो कि काफी महत्वपूर्ण है। संक्रमण, संक्रामक तथा असंक्रामक रोगों में उदाहरण के साथ स्पष्ट करें। क्या होता है संक्रामक रोग और क्या होता है दोनों में अंतर। तो देखो आप लोग जानते ही होंगे, संक्रामक रोग मतलब वे रोग जो वे संक्रामक रोग वे लोग है, लोग नहीं या रोग होगा, ठीक है, यहाँ रोग होगा, जो रोगी के प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप में संपर्क में आने से फैलते हैं। मतलब डायरेक्ट अगर रोगी के संपर्क में आ जाओगे, उसके हाथ को टच कर लोगे, उसके सामने वो खांस देगा, उसके सामने रहोगे तो आपको हो सकता है। यह रोग संक्रमण से भी फैलते हैं, जैसे रेबीज, खसरा, चेचक, काली खांसी आदि संक्रामक रोगों के उदाहरण है, ठीक है। ये सारा क्या संक्रामक रोग है। अब अगर आप उसको उसके सामने चल जाओगे, ठीक है, संक्रामक रोग मतलब, तो आपको हो जाएगा। यह रोगी के साथ उठने बैठने, उसके साथ खाना खाने और उसकी प्रयोग की गई वस्तुओं का इस्तेमाल करने से फैलते हैं संक्रामक रोग, ठीक है। लोगों रोगों लोगों को फैलने नहीं, रोगों को फैलने की वजह बहुत छोटे रोगाणु होते हैं, जैसे कोरोना वायरस भी संक्रामक रोगों में ही आता है, ठीक है। अगर आप कोरोना संक्रमित व्यक्ति के साथ बैठ जाओ तो आपको भी होने का खतरा रह जाता है, क्योंकि बहुत छोटे छोटे रोगाणु होता है, वायरस होता है जो अटैक कर देता है। और असंक्रामक रोग क्या होता है? असंक्रामक रोग वे रोग हैं जो रोगी के प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से संपर्क में आने से नहीं लगते। मतलब अगर आप रोगी को छू भी लोगे ना तो भी आपको नहीं होगा। कैसे? यह रोग संक्रामक रोग की तरह एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं फैलते हैं, इसमें वायरस नहीं होता है, समझ रहे हो। ये ऐसा रोग जिसमें वायरस नहीं होता है, जिसमें रोगाणु नहीं होता, विभिन्न प्रकार के मानसिक रोग, बवासीर, मधुमेह आदि असंक्रामक रोग के उदाहरण हैं जो आपको किसी व्यक्ति के साथ मिलोगे तो ये नहीं फैलेगा। तो ये है दोस्तों संक्रामक और असंक्रामक रोगों का डेफिनेशन। ठीक है, वीडियो कैसा लगा एक बार कमेंट करके जरूर बोलना। सभी विद्यार्थी जो विद्यार्थी देखेंगे आप लोग कमेंट से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे वीडियोज़ लेकर आते हैं। ठीक है, तो बस पढ़ते रहिए और धमाका मचाते रहिए। अंतिम एग्जाम है, लगा दो यार अंतिम बार, अब की बार बोर्ड एग्जाम पार, इसके बाद तो फिर टेंथ में धमाका करने के लिए तैयार रहो, बिल्कुल बोर्ड को फोड़ देना। चलिए, love you all, thank you, love you. अभी के लिए इतना ही, फिर नेक्स्ट वीडियो में जल्दी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।